नमस्कार, स्वागत है आपका cnews bharat में। मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। लखनऊ में आलमबाग क्षेत्र स्थित सिंगार नगर में संचालित our little angels home school में 3 दिवसीय श्री कृष्ण जन्मोत्सव के दूसरे दिन भी श्री कृष्ण लीला में सराबोर नन्हे मुन्ने बच्चे आकर्षण का केंद्र बने रहे। नन्हे मुन्ने बच्चों की अटखेलियों ने अभिभावकों को थिरकने के लिए मजबूर कर दिया। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता उमेश विश्वकर्मा की ये खास रिपोर्ट। हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी ऑवर लिटिल एंजल्स होम में मनाए जा रहे 3 दिवसीय श्री कृष्ण जन्मोत्सव के दूसरे दिन वृंदावन का नजारा देखने को मिला। राधा कृष्ण बनकर आए स्कूल के नन्हे मुन्ने बच्चों ने अपनी बाल लीलाओं से लोगों को मंत्र मुग्ध कर दिया। इस दौरान राधा कृष्ण, बलराम, सुदामा, ग्वाले, गोपियों के रूप में नन्हे मुन्ने बच्चों ने खूब मस्ती की। बच्चों की ये मस्ती भरी बाल लीला देख स्कूल की शिक्षकों सहित अभिभावकों को भाव विभोर कर दिया। राधा कृष्ण के भेष में नन्हे मुन्ने बच्चों ने झूला भी झूला। इस मौके पर बच्चों की माताएं इतनी भाव विभोर हो उठी कि उन्होंने बच्चों को गोद में उठाकर थिरकना शुरू कर दिया। वहीं स्कूल की प्रधानाचार्य सुमन उपाध्याय भी राधा कृष्ण बने बच्चों के साथ थिरकने से अपने आप को रोक नहीं पाई। इस अवसर पर नन्हे मुन्ने बच्चों को स्कूल की ओर से उपहार भी भेंट किए गए।
जैसा कि आप देख रहे हैं, राजधानी लखनऊ में ऑवर लिटिल एंजल्स होम में आज श्री कृष्ण जन्मोत्सव मनाया जा रहा है। 3 दिन तक चलने वाले इस प्रोग्राम में बच्चे कान्हा के राधा के वेश में सज धज कर बड़े आकर्षित लग रहे हैं और इनके पेरेंट्स भी बच्चों को लेकर यहाँ पर आए हुए हैं। आप देख सकते हैं कि विभिन्न कंपटीशन के आयोजन किए गए और बच्चों ने प्राइज जीते, बेस्ट कृष्णा, बेस्ट राधा इत्यादि। इसी क्रम में पेरेंट्स हैं, इनसे हम कहना चाहेंगे, पूछना चाहेंगे, मैम क्या कहना चाहती हैं इस प्रोग्राम को लेकर?
हमें यहाँ आके बहुत अच्छा लगा और हम स्कूल वालों को thanks बोलना चाहते हैं और आप लोगों का thanks बोलना चाहते हैं कि आप लोग यहाँ पे आए और फ़ोटो वगैरह ली, वीडियो, वो सभी को बताना चाहते हैं कि ये छोटे-छोटे प्रोग्राम होते हैं और जन्माष्टमी पर ऐसा हो रहा है, हमें बहुत अच्छा लगा। सबका दिल से thank you.
एक बात देखी जाती है कि इस स्कूल में हमारी भारतीय परंपरा, हमारे त्यौहार, हमारी संस्कृति, इन सब बातों पर विशेष ध्यान दिया जाता है। बच्चों को इन सब बातों का बोध भी कराया जाता है और इन सब बातों को लेकर और यहाँ की शिक्षा को लेकर क्या कहना चाहती हैं?
यहाँ पर शिक्षा तो बहुत अच्छी है और बच्चों की देखभाल भी बहुत अच्छे से होती है। और मेरा बेटा तो हालांकि बाहर तो कभी निकला नहीं है, स्कूल ही पहली बार आया है, तो स्टार्टिंग में रोता था फिर लेकिन सब मैनेज हो गया, बहुत अच्छे से रहता है। हालांकि ज्योति मैम को बहुत प्यार करता है, हर जगह बस पूछता रहता है कि ज्योति मैम मेरी कहाँ है।
आगामी 26 तारीख को पूरा देश श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाने की तैयारी कर रहा है और विद्यालय वगैरह जन्माष्टमी में बंद रहते हैं, तो इसलिए आप देख सकते हैं कि ऑवर लिटिल एंजल्स होम में श्री कृष्ण जन्मोत्सव बड़े धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। बच्चों को श्री कृष्ण की बाल लीलाओं के बारे में रूबरू कराया गया और हमारे देश की संस्कृति सभ्यता के बारे में स्कूल द्वारा बताया गया। इसी क्रम में प्रिंसिपल मैम यहाँ पर हैं, सुमन उपाध्याय जी, इनसे हम बात करेंगे कि इस आयोजन को लेकर क्या कहना चाहती हैं।
आप सबका बहुत बहुत अभिनंदन। जन्माष्टमी की पूरे लखनऊ वासियों को बहुत बहुत बधाइयाँ। जैसे कि आप सबको विदित है, हमारे भगवान श्री कृष्ण के जन्म उत्सव को जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है और आगामी 6 दिन उनके मनाए जाते हैं, जिसमें भजन कीर्तन होते हैं और फिर उनके बाद उनकी छठी होती है। इन सारे क्रियाकलापों को बताने के लिए बच्चों को और उनके अभिभावकों को इससे विदित कराने के लिए कि कौन सी बाल लीलाएं गोकुल, वृंदावन और ब्रज में हुआ करती थी, कैसे उस समय की माताएं अपने बच्चों को प्रसन्नता के साथ पालती थीं और उनका पालन पोषण करके उनको बड़ा करती थी। मैं यही सारी माताओं को संदेश देना चाहूँगी कि बच्चों के साथ प्रेम पूर्वक रहें, उनको जितना हो सके प्राकृतिक वातावरण में रखें, प्राकृतिक भोजन करवाएं, प्राकृतिक खिलौने खेलने के लिए दें, डिजिटल वर्ल्ड और मोबाइल से अगर दूर रख के वही बाल लीलाओं का दर्शन एक बार फिर वो अपने बच्चों में करे तो कितना बेहतर होगा। कैसे हमारे बच्चे होंगे, उनका कितना सुंदर बचपन होगा। यही दिखाने के लिए मैंने बाल श्री कृष्ण, बलराम, उनकी सखा सुदामा जी, राधा जी, उनकी सखियाँ और यशोदा मैया और नंद बाबा, इन सब के दर्शन बच्चों को बच्चों के रूप में करवाए और झांकी, एक स्वच्छंद लाइव झांकी सब बच्चों, सब पेरेंट्स को दिखाई, जिससे पेरेंट्स बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने अपने शुभ आशीष तालियों की ध्वनि से बच्चों को दिए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
निश्चित रूप से एक दिव्य नज़ारा, भव्य नज़ारा, अलौकिक नज़ारा आज देखने को मिला है ऑवर लिटिल एंजल्स होम में। सज धज कर बच्चे राधा कृष्णा के वेश में जहां आकर्षण का केंद्र रहे, वहीं अपनी अटखेलियों से लोगों को मंत्र मुग्ध कर दिया। सहयोगी सुनील कुमार पाल के साथ उमेश विश्वकर्मा, cnews Bharat.
देश और दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए cnews bharat.